हेलो एंड वेल्कम बैक टो मैं चैनल कोडवित लक्षू आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं और यह सीरीज इस टॉपिक के उपर रिलेटिड होगा आई एस में बता देती हूँ इंट्रोडक्शन टू एंबेडिड सिस्टम का जो प्रैक्टिकल है वो सारे प्रैक्टिकल सम कवर अप करेंगे इस चैनल में तो आप यह चैनल में जरूर बढ़ने रहे का एंड तक हमारे साथ तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे डिले कै कैसे जनरेट कर सकते हैं तो यहां पर यह हमारे आज का वीडियो का एम होगा कॉन्फिगर टाइमर कंट्रोल रेजिस्टर ऑफ 8051 एंड डेवलप अप्रोग्राम टू जनरेट टाइम डिले तो हम टाइम डिले कैसे जनरेट करेंगे माइक्रो प्रोसेसर में वह हम और यहां पर हमारा जो कील सॉप्ट्वेर है वह ओपन हो रहा है और यहां पर देखिए जो हमारा सॉप्ट्वेर था वह ओपन हो चुका है तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने मिलेगा सबसे पहले तो आपको प्रोजेक्ट पर जाना है और यहां पर आपक जैसे कि मैं अपने नेम देती हूं टाइम डिले प्रोजेक का नेम देती हूं और एंटर कर देती हूं एंटर करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको शो हो जाएगा यहां पर हमें एक यहां पर ध्यान दीजे का हम स्पेसिफिक माइक्रोप्रोसेसर यूज करते हैं हमारे आई एस को सॉप्वेर के लिए तो हम यहां पर नाम लिखते हैं माइक्रोप्रोसेसर का जो कि है यहां पर यहां पर यहां पर टारगेट पर क्लिक करना है और यहां पर देखिए जो हमारे नंबर होगा उससे हमें लिखना है यहां पर चेंज कर देना है और लिखना है लेवल 0.0592 और यहां पर आउटपूर्ट पर जाने के बाद हेक्स फाइल को एनेबल कर देना है Haix file को enable करने के बाद यहां पर plus पर click करना होगा देन यहां पर source group का फोल्डर मिल जाएगा उस पर right click करना होगा देन यहां पर add new item to group source group 1 पर click करना होगा फिर कुछ ऐसा interface open हो जाएगा यहाँ पर हमें C file को select करना है और यहाँ पर उसका कोई name दे देना है जैसे कि मैं इसका नाम दे देती हूँ time delay जो कि मैंने पहले भी दिया था हमारे project को और यहाँ पर अभी अपने C file में दे रहे हैं और इसे add कर देना है एड करने के बाद आप देख सकते हो कि मेरा जो C file वो create हो चुका है मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ जितने भी हम IES में practical perform करेंगे उसमें C programming का ही use करेंगे तो इसलिए हर बार आप ध्यान दीजेगा कि आप जबी भी file select करेंगो तो C file ही select कर रहे हो तो चलिए हम अपना program स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें package import करना होगा तो package import करने के लिए C में हमें क्या लिखना होता है include और यहां पर कौन सा हम register का एक जो सारे register जिसमें होते हैं वो package को import करें उसका नाम है reg51.h इसे include कर लिए हैं फिर यहां पर हम generate क्या करने वाले हैं delay तो delay का function create कर लेते हैं function create करने के लिए void delay लिखते हैं फिर यहां पर हमें हम दो फॉरलोग चलाएंगे तो दोनों फॉरलोग के लिए दो वेरियेबल्स लगेंगे तो सबसे पहले हम वेरियेबल को इनिशलाइज कर लेते हैं वेरियेबल के नेमें i और j और यहां पर हम फॉरलोग चलाते हैं फॉरलोग चलाने के लिए हमें i is equal to zero फिर हमें देना है i is smaller than 1000 milliseconds 1000 क्यों दिया है वह है 1000 milliseconds के टाइम हमें generate करने है इसके लिए हमने 1000 वहां पर लिखा है और यहां पर आई प्लस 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 और यहां पर हम यहां पर एक चीज़ ध्यान दिजेगा कि आप आप जितने भी करली ब्रेसिस को ओपन कर रहे हो वह आप ध्यान दिजेगा कि आप उसे क्लोज भी प्रॉपरली कर रहे हो क्योंकि बात में यही छोटे-छोटे हमेंगे regret मिस्टेक्स बहुत सारे Appreciate कर लिया है अभी हम अपने पर कॉन सा स्टार्टिंग पॉईंटكون यहां पर मैं यूज करूँग्य प्वाँगे देन टूर इसके बीच में डिने चंडिन्ड कर देना है और इसे close कौन से वाले यह में करेंगे नमबर में 0 into 00 के function को call कर देंगे और यहां पर अपने सभी देखेंगे कर लिपरे से properly close है कि नहीं और यहां पर हम अपने प्रोग्राम को run करके देखते हैं बिल्ड करके देखते हैं sorry कि हमारा जो बिल्ड है वो successfully हुआ है कि नहीं तो यहां पर source के रूपर जो प्लस वल आइकन था उस पर क्लिक करना था उसके बाद time delay जो हमारा c file ले उस पर right click करना है then build target कर देना है बिल्ड टार्गेट करने के बाद यहां पर देखिए zero errors and zero warnings दे रहे हैं आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा हम आई एस में practical करते समय सबसे पहले हमें अपने प्रोग्राम को बिल्ड करके देखना होता है कि हमारे प्रोग्राम में कोई errors या वार्निंग्स है कि नहीं अगर आपके प्रोग्राम में errors या वार्निंग होगे तो आपका प्रोग्राम करने का कुछ मतलब ही नहीं होगा सबसे पहले आपको बिल्ड करके देखना है कि आपके प्रोग्राम में कोई error है कि नहीं है अगर नहीं है तो यह आप अपने प्रोग्राम को execute करें तो यहां पर देखिए हमारे प्रोग्राम में तो कोई error नहीं है zero errors and zero warnings दिखा रहा है तो चलिए हम अपने प्रोग्राम को execute करते हैं तो execute करने के लिए debug पर जाना है और यहां पर start debugging पर क्लिक कर देना है फिर यहां पर देखिए हम अपने debugging mode पर पहुच चुके हैं पहुचने के बाद हमें simply इसके port select करने होंगे प्रोग्राम पर क्लिक करना है और फिर कुछ ऐसा इंटरफेस आजाएगा फिर हमें जाना है डीबग पर और यहां से अपने प्रोग्राम को run कर देना है तो यहां पर देखिए हमारा जो प्रोग्राम था वो successfully run हो चुका है यहां पर हमारा time delay हो चुका है 1000 millisecond का और जो यह हमने numbers दिये थे port 1 ले 0 into ff वो थे हमारे starting point जो start हो 0 into ff और end हो 0 into 00 तो देखिए ports के number जो वो shuffle हो रहे हैं वो भी 1000 millisecond में तो आज के इस वीडियो में हमने जाना कि हम कैसे time delay generate कर सकते हैं तो अगर आपको इस वीडियो के related कोई पी issue या doubt होगी तो feel free to comment me in the comment section thank you for watching this video हुआ हुआ है